यशो मती मैं आके नंदिलाला महल में प्रकाश कम से कम होना चाहिए विशेश रूप से महराज के सिहासन के चारोर स्री हरी नारायन भगवान की महिया यहां तो पुरुख गाउन आयो है मेरे मित्र भी आयो हैंगे ना पर देख लाला अतिक दूर मती जाना पस महिया इत्ती दूरी जाओंगो कि आप्ता कान मेरा स्वर सुन पाए और आक्षे मुझे देख पाए मुझे पतो है महिया चाँ कुछ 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 के तसंवर सुन में ढईख में कुछ कुछ Du चंद्रदेव पधार गए है चलो हम सब खीर का प्रशाद उनके प्रकाश में रख दे हाँ वहां क्या हो रहे हो है सब खीर को चंद्रमा की प्रकाश में रख रहे है ऐसा क्यों? साकी खीर प्रशाद और अधिक मीठी और पोस्टिक हो जाए चंद्रदेव का स्वार मीठो उठत हो है क्या? हाँ और गुड से भी अधिक मीठा तब भी सब रात में पंची उठके चंद्रदेव तक जाते हैं उनकी मीठास का स्वार लेने मैंने अपसे जड़ो किस से दीखो है अब जी का अधा के एरो है तो सक्की ही हो गो लगता है हमारे साथ आज भी उफास होने वाला है आज भी महाराज कंज के दर्शन नहीं होंगे यह अनुचित है महाराणे ने आश्वासन दिया था हमें हाँ बिना महाराज के दर्शन के कोई वापस नहीं लोटेगा आज हम महाराज से मिलकर ही यहां से जाएंगे हम जानना चाहते हैं कि महाराज जीवित हैं या नहीं हम महाराज से बिज़कर ही जाएंगे तो आपको पतो है चंदर देख खेर को और मीठा कैसे बनाते हैं तुम दोनों तो उनक से बड़े हो तुम्हें पतो है? मुझे क्यों रिखता पतो है कि जब यह की रखाने को मिलती है न तो बहुत स्वादिश और मीठी भी लगती है लगतो है अब मुझे ही जाके पतो कोनों पड़ेगो समय आग्यों है कि बता लगायों जाए चंदर देख इस खी को मीठा कैसे बनाती है? काना वा मज्जाना सुबाई डाट पड़िये फिरसे पड़ जाएगी शिंता मत्ती करो दाओ आप सब बस मेरे पीछे रहना आज हम सब चंदर देख कर रैस बता लगा के रहेंगे क्यों मित्रो? ठीक है मैं अकले ही पता लगा लूँगो केवल उपर से तुँ चंदर देव को प्रकास आरी हुए तै यहीर इसे से तुम मित्री ना हो रही काना क्या कर रहा है? देख राठा चंदर देव का स्वाद मीठा है क्या? पर हिस में तो कोई स्वाद ही ना है श्रीमन नारायन नारायन हरी हरी तेरी लीला सबसे क्यारी ना हरी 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 हजमन नारायन हरी हरी जै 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 नारायन हरी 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 यू नारायन मया चंद देव जाल में गिर गए शिगर चलो ना मया जे क्या के रोए लल्ला मया आप चल के देखो तुछ सही चंद देव कुछ हो जाए ना लल्ला चलो ना मया ये दिखो मया चंद देव आप सो बस रही की हूँ, चंद्रदेव को बचाओ ना काना, चंद्रदेव तो वहाँ है लल्ला, देख वावी और यहां भी दोदो चंद्रदेव है क्या? ना लल्ला, चंद्रदेव तो एक ही है पर जित तुझसे इता प्रेम करते हैं ना तो जब तू आकास में देखता है, तो तुझे दिखता है और जब तू नीचे देखता है तो जल में भी दिखता है प्रतिवे में लल्ला हाँ, मुस्से इत्ता प्रेयंद करते हैं ये तो मैं इन्हें अपने हाथों में देखर देखूंगा हाथ में लेके? जे तो संभवना है जब ये इसमें समा सकते हैं तो मेरे हाथों में क्यों ना सकते? मुझे इन्हें चुना है मैया ऐसा हट मत करका न पर क्यों मैया पर आप मुझे किसी बाद के लिए मना ना करती फिर अभी क्यूं कर रही हो क्या कह रहो काना देखो न जी चंदरदेव चाहिए इसे हाथ में पकड़ने के हट कर के बेठो है काना मैया सही कह रही है चंदर देव कोई हाथ में लेने की वस्तू ना है मैया को जो मुझे इत्ती छोटी से इच्छा भी ना मानने तो मुझे यार आई क्यों जाओ मुझे आपसे बात नहीं करने लल्ला, तुझे तो पतो है न तेरे मैया तुझे बात किये बेना एक छण भी ना रह सकती मैं आपसे तब भी बात करूंगो जब आप मुझे चिंदर दीव लाके दोगी तब तक तो ना आपके पास आऊंगो और नहीं प्रशाद काऊंगो हाँ नहीं तो लल्ला अब मैं इसे चंदर देव कहाँ सुला के दूँ प्राप्ती अब तुम क्या करोगी कैसे मिलवाओगी न सबको महराज से पूरा राज बरबार भरा हुआ है सब महराज के प्रतिक्षा में आतुर है और कुछ सवासदो को तो ये भी संदे है कि स्वामी जीवित है भी या नहीं तो फिर चलो मिलते हैं उनसे प्राप्ती वो तुम्हारे नहीं महराज के दर्शन करना चाहते हैं मैंने कहा रहा तुम्हें मेरे साथ चलो चल है ये अहां चल है ये हमें महराज से मिलना है आपने आश्वासन दिया था कि आज रात हम महराज कंग से अवश्य मिल पाएंगे तो कहां है वो कि अप कि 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 महराज कंस्की ये! महराज कंस्की ये! असंभाव को संभाव कर दिया तुमने किंटु कैसे प्राप्ति? मैंने कहा था ना, ये सब महराज से मिलना चाहते हैं तो इन्हें इनके महराज अवश्य मिलेंगे आप खड़े-खड़े क्या देख रहे हो? कुछ सुझाओ तो दो अरे मैं क्या कहूँ? चंदरदेव कोई गेन थोड़ी ना जो उसके हाथ में लाकर थमा दूँ मुझे भी कचो सूज ना रहो चंदरदेव कोई गेम थोड़ी ना जो उसके हाथ में लाकर थमा दूँ मुझे भी कचो सूज ना रहो पर मुझे सूज गयो और समझ में भी आ गयो कि मुझे क्या करना है क्या करना है? कस्तूरी, सुन काना? माईया, जब तक आप मुझे चंदरदेव नहीं दोगे मैं आपसे बात ना करूँगो इसलिए तु बुला रही हूं लाला? आजा, ले ले अपने चंदरदेव खची ने? आ लाला चंदरदेव चाहिए ना? चंदरदेव को हाथ में पकड़ने के लिए तयार है ना लाला? हाँ चेले चंदरदेव जो सारे जक्की लीलाओं का संचालन करते हैं उनकी मईया उनहीं के साथ आज लीला कर रही है गोल गोल चंदरदेव गोल गोल देखो मेर पस क्या है पर चंदरदेव तो चो मुँ मीठो करनों है तुम्हों बंद करनों होगो आज लाला खा ये सच्ची में चंदरदेव है ना मया हाँ लाला मैला और स्मान में सच्ची के चंदरदेव पर इसमें और अब मेरे हाँ में माया में इनका साथ चख लूँ खान के गोले को तो चखी सकतो है लाला मैया ये तु सच्ची में बहुत मिठा है मैं अपने सखाओं को भी चखा दूँ अवाज चल लाला अपनी जो भी वस्तू होती है उसे दूसरों के साथ मिलबाट के ही उप्योग करनों चाहिए चा आज तो खान की गेनने बचा लो चले क्रिष्णा पुरली मारो क्रिष्णा ओ पाला ओ विंपा एदा मोदरा क्रिष्णा पुरली मारो महाराज कुछ बतले बतले से लग रहे है ना ? संभव है कहीं वर्षों की तपस्या के काराण ऐसा लग रहा हो ? अश्विन पूर्णमा की राग जब सब लोग चंद्रदेव के दर्शन के लिए व्याकुल होते हैं आप सब मेरे दर्शन के लिए तडप रहे थे और वो तडप इतनी थी कि उसने मेरी तपस्या वर्षों की तपस्या भंग कर दी वैसे यह तपस्या मैं किस के लिए कर रहा था ? आप सभी के लिए ताकि आपके महराज बहुर शक्तिशाली हो जाएं और उस विश्णु अव्तार का बद्ध कर सकें पर मेरी महराणियों ने मुझे बताया कि मेरा एक फक्त ऐसा भी है जो मुझसे मिलने के लिए इतना व्याकुल है कि उसके बारे मैं जानकर मेरे मन में उससे भेख करने की इच्छा जागुदी और फिर क्या था ? मैं अपनी वर्षों की तपस्या बंग करके यहां आ गया किते मीख्यों अस्वादे ते चन्यवदेव एक बार आल में जाते तो अधियते अंदर जा जातो इसमें ते को चन्दरेव है ? चन्दरेव आप तो मैया के हात में आ गये थे ? तो मेरे हातों में क्यों नहीं आ रहे हो ? नक्ष्मी नारायण . नारायण हरी हरी ? नल्ला ? जावला मैया ? ये मेरे पास क्यों नहीं आ रहे है ? क्या मुच्षी ने प्रेम नहीं ये ? चल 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 भीतर सदानिंजी पाठ सुनाने वाले तुझे जानना था ना अश्विन पूर्णिमा के बारे में अश्विन पूर्णिमा या शरत पुडिवा इसका केवल इसले महतु नहीं है कि अब वर्शा रितु का समापन हो रहा है बल्कि इसका इसले महतु है कि आज रात ही चंद्रदेव के प्रकाश में मैया लक्ष्मी धर्ती पर आवतरित हुई थी अब मैया लक्ष्मी की पूजा करके उनके प्रियक्षीर को प्रसाद के रूप में चलानो है मा नक्ष्मी अवतरित हुई धरा पर प्रभु के तर्शन को आई पर देख चंद्र पर ध्यान प्रभु का मा अचरज से मुस्काई अद्भुत प्रभु मैं आपकी दर्शन के लिए आई हूँ और आप चंद्र देव के दर्शन के लिए उत्साहित है परन्तु मुझे आपके दर्शन मिल गए मेरे लिए इतना ही परियापत है चंद्र देव तो फिर से आगए तो वो क्या था जो मैंने चक्खा था लक्ष्मी मैया के पूजा के पस्चात अब हम चंद्र देव की पूजा करेंगे ताकि यो खीर के प्रसाद पर अपना अम्रित्त तो बरसा कर हम सब को अपना आशिरवाद कुदान करेंगे अब हम सब खड़े होकर चंद्र दर्शन करेंगे और उनका आशिरवाद लेंगे अरे चंद्रदेव कहा गए अभी तो यहीं आकास में चमग रहे थे सब यहां है तो काना कहा गए हो दिखने ही रहे अबेडे चर्फ हो यहां है